नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Mukta Dixit Astrologer. जैसा आप जानते ही हैं, हमारे कार्यालय से जन्म कुंडली, हस्तरेखा, रत्न, वास्तु के साथ साथ Share Market के astrology के बारे में जानकारियां दी जाती हैं, जिसमें gold, silver, Nifty, Nifty bank, crude oil का दैनिक, वीकली और मंथली प्रेडिक्शन के साथ साथ लेवल दिए जाते हैं। अब आपका मार्केट कितना जा सकता है, डाउन कितना जा सकता है। इसके साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया Disclaimer आपको पढ़, पढ़ना अति अनिवार्य है और हमारी सारी जानकारियाँ astrology के बेस पर रहती हैं, यह समझना आपको बहुत ज़रूरी है। जब भी मार्केट में काम करें, मार्केट का रुख ज़रूर देखें, अपने स्वविवेक का उपयोग ज़रूर करें। तो जी हाँ दोस्तों, जैसा कि मार्केट में गिरावट का दौर जारी है और मार्केट लगातार गिर रहा है, क्या आगे भी मार्केट गिर सकता है, कल क्या स्थिति बन सकती है? जैसा कि आज के मार्केट के लिए मैंने जो कल वीडियो दिया था, आप हमारे Mukta jyotish YouTube channel को लाइक सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसमें कहा गया था कि मार्केट में डाउन बनेगा और उसके बाद कुछ अप हो सकता है, लेकिन मार्केट में डाउन के दौर ज़्यादा देखे गए। तो इस प्रकार से ग्रह स्थिति के अनुसार एक अनुमान लगाया जाता है जो सटीक निकलता है और लेवल भी निकाले जाते हैं वह भी सटीक निकलते हैं। अब हम देखेंगे कि जैसा कि मार्केट लगातार गिर रहा है कि क्या कारण हो सकता है। तो जी हाँ दोस्तों, यदि हम मार्केट परिदृश्य की बात करते हैं तो ऐसी स्थिति में मार्केट गिरने के अनेक कारण होते हैं। आर्थिक मंदी होती है, कोई न्यूज़ के कारण मार्केट गिरता है, विभिन्न प्रकार की आपदाओं विपदाओं के कारण जो है मार्केट में गिरावट देखी जाती है। इसके साथ आर्थिक मंदी की संभावना और जो वर्तमान में अनेक प्रकार के ऐसे न्यूज़ जो चलते हैं, इनसे भी मार्केट पर असर जो है देखा जाता है। तो ये तो हो गया एक परिदृश्य की बात कि इसके अनुसार मार्केट का प्रभाव पड़ता है, लेकिन astrology के बेस पे हम यही जानते हैं कि ग्रह स्थितियाँ जब परिवर्तन में होती हैं तो मार्केट में विशेष जो है तेज़ी मंदी के दौर देखने को मिलते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, यदि अब हम देखते हैं कि कल भी मार्केट गिरेगा तो जी हाँ दोस्तों, ग्रह स्थिति के अनुसार कल भी मार्केट जो है गिर सकता है, Nifty भी गिर सकती है, bank nifty भी गिर सकती है। इसका अनुमान भी है, यदि मार्केट Nifty के लिए डाउन होता है तो सत्रह हज़ार नौ सौ अस्सी तक ये जा सकता है गिरावट के दौर के लिए। और यदि कुछ अप बनता है तो इसमें जो है अठारह हज़ार जो है दो सौ चालीस तक का रेंज इसमें देखा जा सकता है। इसके बाद bank nifty के लिए देखते हैं तो कल bank nifty में भी जो है गिरावट के दौर देखे जा सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, यह एक अनुमान जो मैंने आपको बतलाया। वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।